Hello friends, welcome back to Renu home kitchen में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मीठी सेवई, जो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और बहुत झटपट बन के रेडी भी हो जाती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस पे मैंने पैन रख लिया है और गैस ऑन कर दिया और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो पैकेट दूध। ये फुल क्रीम मिल्क है। अगर आप चाहें तो गाय और भैंस किसी का भी दूध यूज कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। और इसके बाद से इसको थोड़ा सा बॉयल होने देते हैं। तो ये देखिए बॉयल हो रहा है और अब हम किनारियों को स्क्रैच करते जाएँगे ताकि इसकी जो मलाई है ना वो साइड में जले नहीं। और दूध जब तक हमारा बॉयल हो रहा है तब तक हमने यहाँ पे पैन रख लिया है। इसमें ऐड कर रहे हैं डेढ़ चम्मच घी और कुछ काजू और बादाम। बादाम को हमने कट कर लिया है। उसके बाद से इसको रोस्ट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको रोस्ट कर लिया है अच्छे से। और अब हम इस ड्राई फ्रूट्स को एक बाउल में निकाल लेते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो आप सेवई में ऐड कर सकते हैं। और सेम पैन में उसी घी में हम सेवई को भी रोस्ट कर लेते हैं। वैसे तो ये रोस्टेड होता है, बट थोड़ा सा घी में रोस्ट कर लेंगे ना तो इससे इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। ये देखिए तो हमने इसको अच्छे से रोस्ट कर लिया है, तोड़ लिया है, काफ़ी कम हो गई इसकी क्वांटिटी। और इसके बाद से अब हम इसको गैस का फ्लेम ऑफ करके और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको निकाल लिया है। तो चलिए दूध को भी अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दूध की क्वांटिटी भी कम होने लगी है और जो साइड में मलाई है ना इसको भी अच्छे से स्क्रैच कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पे डालेंगे शुगर, एक कप शुगर है। आपको जितना मीठा पसंद हो उसके अकॉर्डिंग आप शुगर ऐड कीजिएगा। और यहाँ पे हमने दो पिंच इलायची का पाउडर डाला है। अगर आपके पास इलायची का पाउडर नहीं है तो आप इलायची के दाने को भी क्रश करके ऐड कर सकते हैं। और जो हमने रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स लिया था ना वो भी हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। इसके बाद से हम थोड़ा सा इसमें किशमिश ऐड किए हैं। किशमिश को हमने रोस्ट नहीं किया था। ये देखिए इस तरह से। और अब इसकी काफ़ी क्वांटिटी कम हो चुकी है। और अब हम यहाँ पे सेवई को ऐड कर दे रहे हैं और बॉयल करते हैं। तो सेवई को ऐड करके हमने अच्छे से इसको चला लिया है और इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि सारी चीज़ें हमने इसमें रोस्टेड डाली हुई है, तो इसलिए ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ चार से पाँच मिनट कुक करना है। इसके बाद से हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, नहीं तो ये बहुत ही ज़्यादा डार्क हो जाएगा और खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए चार पाँच मिनट हो चुका है और अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको चलते हैं सर्व करने।
तो हमने इसको एक बॉल में सर्व कर लिया है और आपको देखने में ही ये सुपर डिलीशियस लग रहा होगा और जितना देखने में टेस्टी है उतना ही खाने में टेस्टी है ये। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपकी ये सेवई की रेसिपी कैसी बनी है। और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.